मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Tips Theatre में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ, तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को।
बारिश का मौसम हरियाली लेकर आता है, परंतु साथ ही साथ बारिश के मौसम में पेड़ों में, हमारे पौधों में कीड़े लगने का डर, फंगस लगने का डर और मिलीबग्स का खतरा बढ़ जाता है। तो हरियाली के साथ ही साथ पेड़ों में, जो हमारे पौधों में, फलों के हों चाहे सब्जियों के हों, उनमें सभी में आपने देखा होगा कीड़े लग जाते हैं। तो आप ये मेरे यहाँ का भी पत्ता गोभी का ये पौधा देख रहे हैं दोस्तों, इतनी केयर के बावजूद भी इसमें छोटे-छोटे से कीड़े लग गए हैं। तो बिल्कुल आसान तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। घर पर ही बिल्कुल नेचुरल तरीके से हम बहुत ही इफ़ेक्टिव ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड बनाना देख रहे हैं। हमारे किचन की ही चीज़ों से आज हम इस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड को बनाएंगे ताकि हमारे जो पौधे हैं उनमें ना कीड़े लग ना पाएँ और आसपास भी जो पौधे लगे हैं उनमें उनका असर ना होने पाए। और ख़ासकर ये खतरा सिर्फ बारिश के मौसम में ही रहता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इस देखते हैं कि इसके लिए हम किस तरह से बचाव करें ताकि जो हमारे पौधे, हमारे जो फल सब्जियां बढ़ रही हैं वो उनका विकास ना रुके और साथ ही वो पीले पड़कर सड़ने ना पाएँ। कई बार पौधों में तितलियां आकर बैठती हैं और तितलियां या फिर कोई भी जो कीड़े होते हैं बैठते हैं और अपने अंडे, अपने लार्वा उसमें छोड़ जाते हैं और उससे हमारे जो पौधों में फल लगे हैं उनमें सड़ने की क्रिया स्टार्ट हो जाती है और साथ ही साथ पौधों की ग्रोथ बंद हो जाती है। तो आप देख रहे हैं मेरे यहाँ भी एक दो पौधों में इस तरह से जो कीड़े लग गए हैं। ये मिर्ची का पौधा आप देखिए दोस्तों, इतना हेल्दी है, मिर्ची की क्वालिटी भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की मिर्ची लगी, परंतु साथ में ही मिर्ची का दूसरा पौधा भी लगा है जिसमें आपको पत्तियां कर्ल दिख रही होंगी। तो इसको मुरोड़िया रोग कहते हैं दोस्तों, या फिर इंग्लिश में आपको, आप इसे लीफ कर्ल का रोग भी कह सकते हैं। और ये बीमारी हमेशा बारिश के मौसम में ही लगती है, जिसमें पत्तियां सिकुड़ने लगती हैं, फूल टूटकर गिरने लगते हैं। तो एक मिर्ची का पौधा बहुत ही हेल्दी है, आप इसकी पत्तियां देखें, मिर्ची की क्वालिटी आप देख सकते हैं, बिल्कुल फ्रेश है, परंतु दूसरा पौधा है उसमें ये रोग लग चुका है। तो समय से पहले ही यदि हम अपने पौधों को ठीक कर लेते हैं दोस्तों तो फिर ये रोग फैलने नहीं पाता, बाकी प्लांट्स को ख़राब कर नहीं कर पाता है। तो ये वाला जो पौधा है जिसमें लीफ कर्ल हो रही है, आप इसकी मिर्च भी देख सकते हैं दोस्तों, इसकी जो मिर्च लगी है बिल्कुल छोटी-छोटी ही लगी हुई हैं। तो फलों की, सब्जियों की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है। फूल में भी अगर लगते हैं, फूल वाले पौधों में तो फूल छोटे-छोटे आते हैं, सब्जियाँ लग तो जाएंगी दोस्तों, पर तो वो क्वालिटी नहीं आती है। तो कई पौधों में आपको दिख रहा होगा दोस्तों। और ये जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया, बारिश के मौसम में ही इन बीमारी के लगने का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है। तो जैसा मैंने आपको बताया कि किचन की ही चीज़ों से आज हम इस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड को बनाना सीख रहे हैं। तो यहाँ पर लहसुन की आपको छः से सात कलियाँ लेना है, छिलका इसका उतार लें और बढ़िया तीखी वाली हरी मिर्च लेना है। आप चाहें तो इस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड को थोड़ा सा ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो लहसुन हरी मिर्च को हम ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया अच्छा इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। और साथ ही साथ इस समय यदि आपके पास कड़वे नीम की पत्तियाँ हैं तो आप चाहें तो इस ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड में नीम की पत्तियाँ भी डाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो एक चम्मच विनेगर भी डाल सकते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया कीटनाशक है। और यदि विनेगर भी नहीं है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लहसुन और तीखी वाली जो हरी मिर्च होती है, इसकी गंध ही इतनी तेज़ हो, स्मेल होती गार्लिक की, कि इससे कीड़े पौधों में, पौधों के पास भी नहीं आते हैं और यदि पौधों में लग ही गए हैं तो वह निकल जाते हैं। और साथ ही साथ चींटियां भी यदि लगी हैं तो चींटियां भी लहसुन और हरी मिर्च की गंध से उस जगह को छोड़कर चली जाती हैं। तो बस ग्राइंडिंग जार में मैंने दो चम्मच पानी डाल दिया ताकि मुझे पीसने में आसानी हो। और यदि नीम की पत्तियां डाल रहे हैं तो बस इस समय नीम की पत्तियां भी आप मिला सकते हैं। आप विनेगर डालना चाहें तो एक चम्मच विनेगर भी मिला सकते हैं। तो लहसुन हरी मिर्च को मैंने खूब अच्छी तरह से पीस लिया है। अब आप इस पेस्ट को छान लें। और ये देखिए मेरे पास स्प्रे की बॉटल है, इसमें मैंने एक लीटर से ऊपर पानी डाला है, डेढ़ लीटर के करीब इसमें पानी है और इसमें मैंने इस पेस्ट को मिला दिया। आधा पेस्ट मैंने बचाकर रख लिया। थोड़ा हमें डाइल्यूट करके ही डालना है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। जब हम बाज़ार से जो केमिकल वाला पेस्टिसाइड लाते हैं ना दोस्तों, वो तो हमारे लिए भी हार्मफुल है और साथ ही साथ हमारे पौधों के लिए भी हार्मफुल है। किसी भी खाने वाली सब्जियों में, फलों में आप कभी भी केमिकल वाले पेस्टिसाइड का छिड़काव ना करें। उससे हमारे पौधों के कीड़े तो मर जाएंगे, परंतु वो हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक है। तो घर पर ही हम बिल्कुल नेचुरल तरीके से ही आज इस कीटनाशक को बनाए हैं, बहुत ही इफेक्टिव है, हंड्रेड परसेंट आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। तो मेरी पत्ता गोभी तो बहुत अच्छी तरह से बढ़ रही थी दोस्तों, परंतु अभी यहाँ लगातार एक वीक से बारिश होने के कारण बहुत अच्छी हम लोग केयर नहीं कर पाए, तो इसके कारण इसमें बहुत ज़्यादा कीड़े लग गए हैं और बाकी पौधों में ये कीड़े फैलने ना पाए, इसलिए मैंने आसपास की सभी पत्तियों को, क्योंकि इन्हें ठीक करना बड़ा कठिन था, इसलिए मैंने उन्हें हटा दिया है। और बाकी पौधे जिन्हें हम बचा सकते हैं, जिनमें जिनका ये जो रोग लगा है, इससे हम इन उन पौधों को बचा सकते हैं, उसके लिए तो हम ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, बाकी पौधे आप देख सकते हैं मेरे बहुत ही हेल्दी हैं। ये मैंने ब्रोकली लगाया है दोस्तों, जल्दी इसका वीडियो भी मैं शेयर करूँगी।
अजवाइन प्लांट लगाया है, अजवाइन लीफ प्लांट भी आप कह सकते हैं, और साथ ही साथ बेसिल लगाया है। छोटी सी बगिया टेरिस पर तैयार की है। बाकी तो किसी पौधों में ज़्यादा कीड़े नहीं लगे हैं, परंतु कुछ पौधों में यदि हम केयर नहीं करते हैं तो इस मौसम में सबसे ज़्यादा पौधों में कीड़े लगने का खतरा बढ़ जाता है। तो ये जो हमने स्प्रे तैयार किया है दोस्तों, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप पूरे पौधों में इसे स्प्रे करें, जहाँ फल लगे हैं, फूल लगे हैं, आप वहाँ पर भी इसे स्प्रे कर सकते हैं। इसकी गंध से कीड़े पौधे के आसपास नहीं आएंगे और जो पत्तों के अंदर या लग गए हैं दोस्तों, वो कीड़े अपने आप ही लहसुन और हरी मिर्च की तीखी गंध से इस पौधों को छोड़कर चले जाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है दोस्तों। और जब भी ये स्प्रे करें तो एक बात का ध्यान रखें कि हमेशा सुबह करें या फिर शाम के करें, कभी भी तेज़ दोपहर में आप स्प्रे ना करें। नहीं तो क्या होता है दोस्तों, हमारे पौधों पर तेज़ धूप के कारण ये जब हम पानी डालते हैं, ये स्प्रे करते हैं तो उसका अलग असर पड़ता है और पौधे ख़राब होने लगते हैं। तो टेरिस पर ये जो छोटी सी बगिया तैयार की है, इस बार मैंने बिल्कुल नए नए पौधे लगाए हैं दोस्तों, और आसपास सभी जगह मैं इसका स्प्रे कर रही हूँ कि कीड़े लगने ना पाए। मिर्ची का पौधा आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी है मेरा, परंतु दूसरे प्लांट में लीफ कर्ल का रोग लग गया है, इसलिए मैंने पूरे पौधे को इस पानी से अच्छी तरह से नहला दिया है, पूरी पत्तियों को भी भिगा दिया है। और आप इसे मह, एक महीने तक ज़रूर करें, सप्ताह में एक बार इसका स्प्रे करें, वन मंथ तक आप करें, आपके सभी पौधे जिनमें कीड़े लगे हैं बिल्कुल ही स्वस्थ हो जाएंगे और बहुत अच्छी तरह से पौधों की ग्रोथ होगी, ढेर सारे फूल खिलेंगे और बढ़िया अच्छी फ्रूटिंग होगी। भिंडी का पौधा देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही हेल्दी है, कहीं भी आपको कीड़े लगे दिखाई नहीं दे रहे हैं, क्योंकि समय समय पर मैं इसका स्प्रे करती हूँ। और इस तरह से यदि हम पौधे का ध्यान रखेंगे दोस्तों तो हमारे पौधों में कीड़े लगने ही नहीं पाएंगे और लगे हैं तो निकल जाएंगे।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा।